नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश आपका स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल LIC Insure में। आज इस विडियो में हम बात करेंगे LIC के प्रीमियम का ऑनलाइन भुगतान कैसे करें। तो दोस्तों, इसके लिए हम सीधा चलते हैं गूगल क्रोम के पेज पर। दोस्तों, हम आ गए हैं गूगल क्रोम के पेज पर। तब हम यहाँ पे टाइप करेंगे www.licindia.in। ये LIC का ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके माध्यम से आप डायरेक्ट इसके होम पेज पे चले जाएंगे LIC के। तो दोस्तों, हम आ गए हैं LIC के होम पेज पर। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पहला इन्होंने एक प्रिवेंशन दिया हुआ है, कोरोना वायरस से किस तरह बचाव किया जाए उसके बारे में यहाँ पे उन्होंने बताया है। और LIC ने इसके लिए जो मार्च महीने का प्रीमियम जिसका भरना बाकी है उसके लिए यहाँ पे LIC ने 15 अप्रैल तक का डेट दिया है कि आप वहां तक प्रीमियम भर सकते हैं और ये हो सके ये डेट आगे और भी जाए। तो दोस्तों, हम बात करेंगे ऑनलाइन प्रीमियम कैसे भर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया हुआ है। पहला है पे प्रीमियम ऑनलाइन, क्लिक here, आप यहाँ से प्रीमियम भर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है पे, पे प्रीमियम ऑनलाइन, यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है। तो हम किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करें तो एक नया पेज खुलेगा जहां पे पूछ रहा है एक्सटर्नल साइट जो है वो खुलने के लिए, उसको ओके करना है। तो यहाँ पे एक नया पेज खुल रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये पे प्रीमियम ऑनलाइन का पेज खुल गया है, जिसके माध्यम से आप यहाँ पे विदाउट लॉगिन, मतलब पॉलिसी का नंबर आप आपने रजिस्टर नहीं किया अपने मेल आईडी से, तो उस विदाउट लॉगिन के भी आप अपना प्रीमियम पे कर सकते हैं। अगर आप कस्टमर पोर्टल पे अपना रजिस्टर किए हैं तो आप यहाँ से भी उसका पेमेंट कर सकते हैं। तो ऑलरेडी जिसको कस्टमर पोर्टल पे रजिस्टर है तो उनको इनके बारे में मालूम है कि प्रीमियम किस तरह पे किया जा सकता है, लेकिन मैं यहाँ पे बताऊंगा कि किस तरह पे विदाउट लॉगिन के भी आप प्रीमियम पे कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, क्लिक करते हैं पे प्रीमियम विदाउट लॉगिन। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे LIC ई सर्विस, यहाँ पे premium calculator and benefit illustration दिया है, लोकेटर दिया है, प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दी है, फिर रिड्रेसल पॉलिसी जो है वो दिया है, डाउनलोड फॉर्म जो आप फॉर्म्स डाउनलोड करना चाहते हो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, पे डायरेक्ट अगर पेमेंट करना चाहते हो वो भी हो सकता है, बाय न्यू पॉलिसी अगर यहाँ से परचेस करना चाहते हैं, जैसे कि टर्म पॉलिसी हो गया, फिर या तो फिर आ, कोई पेंशन प्लान हो गया, तो उसे आप यहाँ से परचेस कर सकते हैं। और ये फाइनेंशियल एनालिसिस जो है वो अगर आपको लगता है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे बात करेंगे प्रीमियम पे के लिए। तो यहाँ से आपको पहले सेट करना होगा, अगर आपका प्रीमियम बाकी है आप उसको पे करना चाहते हैं तो रिन्यूअल प्रीमियम ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अगर आप एडवांस में पेमेंट करना चाहते हैं प्रीमियम का तो यहाँ से कर सकते हैं। लोन का जो आपने लिया हुआ है उसका पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ से उसका आप रिपेमेंट कर सकते हैं। लोन का अगर इंटरेस्ट पेमेंट करना चाहते हो तो इंटरेस्ट भी आप यहाँ से पे कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल हम यहाँ पे रिन्यूअल प्रीमियम की बात करेंगे। तो LIC ने यहाँ पे simple step to complete the premium payment के लिए दिया है, तो यहाँ पे प्रोसीड करना है हमें। अब जो पॉलिसी नंबर है वो पॉलिसी नंबर हमें यहाँ मेंशन करना है।
यहाँ पर जो प्रीमियम है विदाउट टैक्स, मतलब विदाउट टैक्स का जो प्रीमियम आता है वो यहाँ पे मेंशन करना है। अब यहाँ पे जिसके नाम पे पॉलिसी है उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मेंशन करना है, तो आप यहाँ से ले सकते हैं। आपको यहाँ पे ईमेल आईडी कंपलसरी है। ईमेल आईडी के बिना आप मतलब आपको जो रिसिप्ट आएगा वो आप डायरेक्ट आपके ईमेल आईडी पर आएगा, तो मैं ईमेल आईडी यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। उसके बाद जिसके नाम पे पॉलिसी है या तो फिर आप अपना कोई भी एक मोबाइल नंबर यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अगर आपने पॉलिसी में जो नंबर दिया हुआ है, मैं तो बोलूँगा आप वही नंबर यहाँ पे मेंशन करें। यहाँ पे इन्होंने कुछ पांच ऑप्शंस दिए हैं। Please provide correct and valid mobile number and email ID. A receipt would be mail to your email ID. जिसे मैंने आपको बोला कि जो रिसिप्ट है वो आपकी ईमेल आईडी पर डायरेक्ट जाएगा। Online premium payment should be made by policy holder himself. अगर जिसके नाम पे पॉलिसी अगर प्रीमियम वो खुद ही पेड करे तो आप इसको यहाँ पर खुद तो खुद पढ़ सकते हैं। आपको यहाँ पे इसको एग्री करना है, आपको सबमिट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जिसके नाम पे पॉलिसी है उसका यहाँ पर नाम आ गया है, उसका ड्यू डेट कब से है वो यहाँ पे आ गया है, प्रीमियम कितना बाकी है वो आ गया। अगर प्रीमियम भरने में लेट हो गया है तो जो पेनल्टी है वो यहाँ पर ऐड करके आ जाती है, लेट फीस ऐड करके आ जाता है। और साथ साथ में अगर सेम पर्सन के नाम पे और भी पॉलिसी है उसका प्रीमियम भरना है तो आप यहाँ से पॉलिसी नंबर डाल के ऐड कर सकते हैं और प्रीमियम जो आप प्रीमियम अमाउंट है वो डाल के ऐड कर सकते हैं यहाँ से। तो फिलहाल अभी इनके नाम पे कोई पॉलिसी नहीं है तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू प्रोसीड करता हूँ। यहाँ पे दिखा रहा है total policies one selected, total premium इतना करना है, तो चेक एंड पे करते हैं। तो यहाँ पे LIC ने ऑप्शन दिया है बिल डेस्क से आप पेमेंट कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ। अगर आप डेबिट कार्ड यूज़ करते हो डेबिट कार्ड से आप पेमेंट कर सकते हैं, debit plus ATM pin use करते हैं, इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं, या तो फिर वैलेट फिर या तो यूपीआई यूज़ करते हैं, तो आप उसका डिटेल डाल के आप ये प्रीमियम पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं डेबिट कार्ड का डालूंगा डिटेल यहाँ पर। तो दोस्तों आपको यहाँ पर मेक पेमेंट पे क्लिक करना है ये डिटेल भरने के बाद। और जब ये पेज खुले तो आपको इस पर कोई छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पे पासवर्ड डालना है आपके कार्ड का, फिर जो आपको मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा आपको ये मेंशन करना है और उसे प्रोसीड करना है। मतलब ये जो ओटीपी आएगा वो सिर्फ पाँच मिनट के लिए वैलिड है, पाँच मिनट के अंदर आपको ये पूरा पेमेंट करना है। तो दोस्तों ये पेमेंट हो चुका है और यहाँ से रिसिप्ट आ गई है। अगर आपको ओरिजिनल रिसिप्ट भी डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। तो फिलहाल मैं बैक टू पे जाता हूँ।
अभी यहाँ से आप डाउनलोड रिसिप्ट भी कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी तो कोई सर्वर इश्यू की वजह से ये डाउनलोड नहीं हो रहा है, बट आप यहाँ से अपने प्रीमियम रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अगला कोई पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस करें या तो अन्यथा नो कर दें। दोस्तों ये तो हो गया ऑनलाइन पेमेंट का कि आप LIC की वेबसाइट से डायरेक्ट ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, बट मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि Paytm के थ्रू किस तरह पेमेंट किया जा सकता है। तो Paytm पे बात करेंगे हम लोग। तो दोस्तों यहाँ पर आप Paytm से पेमेंट करना चाहते हैं तो हम लोग आ गए हैं Paytm के होम पेज पर। तो यहाँ पे LIC ने मोर ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ से मोर ऑप्शन पे क्लिक करके आप इंश्योरेंस पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपको अपना इंश्योरेंस कंपनी सेलेक्ट करना है। तो जैसे LIC ऑफ इंडिया, तो आप LIC पे क्लिक करें। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इतने सारे पेमेंट किए हुए हैं। तो अब मैं यहाँ पे जो पॉलिसी का प्रीमियम का पेमेंट करने वाला हूँ उसका पॉलिसी नंबर मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर अगर Paytm यूज़ करते हैं, फिलहाल जो मैं पॉलिसी नंबर डाल रहा हूँ ये यहाँ पे मेंशन नहीं कर रहा है, वो बोल रहा है कि मतलब ऑलरेडी इसका पेमेंट ड्यू नहीं बाकी है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे जितने भी प्रीमियम का डिटेल डाल रहा हूँ, बट मेरे अभी कोई भी प्रीमियम ड्यू नहीं है, तो मैं यहाँ पे कोई भी पेमेंट नहीं कर सकता। तो दोस्तों आप ऑनलाइन मतलब Paytm के थ्रू यहाँ से भी पेमेंट कर सकते हैं, अपने मोबाइल से भी डायरेक्ट जाके मोर ऑप्शन इंश्योरेंस सेलेक्ट करके आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हमने जो ऑनलाइन पेमेंट किया है उसका रिसिप्ट मेरे मेल पे आया है कि नहीं वो भी चेक कर लेते हैं। तो मैं अभी अपना पे मेल आईडी डाल देता हूँ। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है, तो मैं अभी देख लेता हूँ अपडेट में। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट आ चुका है जो मैंने आज पेमेंट किया है। इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे जो मैंने प्रीमियम पेमेंट किया हुआ है उसका रिसिप्ट आ गया है। आप इसके माध्यम से मतलब क्लाइंट का भी प्रीमियम पे कर सकते हैं अपने थ्रू, या तो अपना खुद अपने फैमिली के मेंबर्स का प्रीमियम पे करना चाहते हैं तो प्रीमियम पे कर सकते हैं। तो दोस्तों ये ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट है। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन प्रीमियम पेमेंट करते हैं LIC की वेबसाइट से तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आप LIC के कौन से प्लान LIC ने नए लॉन्च किए हुए हैं, कौन सी आप पॉलिसी ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। जैसे LIC का निवेश प्लस हो गया, LIC का SIIP हो गया, LIC का टेक टर्म प्लान हो गया, LIC का जीवन शांति प्लान हो गया, LIC का कैंसर कवर प्लान और LIC का प्रधानमंत्री वय वंदना योजना जो 31 मार्च 2020 में LIC बंद करने जा रही है। तो ऑलरेडी इन प्लान पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप उस वीडियो के माध्यम से समझ पाएंगे कि इस वीडियो में क्या बेनिफिट्स अवेलेबल है। LIC ने भी करंट में LIC निवेश प्लस और LIC SIP प्लान लॉन्च किया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। आप यहाँ पे खुद को रजिस्टर भी कर सकते हैं, अपने पॉलिसी नंबर को रजिस्टर भी कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैंने भी ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, जिससे मुझे काफी प्रोत्साहन मिलता है कि मैं और भी जानकारी आपके साथ में साझा करूं। दोस्तों अगर इंश्योरेंस रिलेटेड आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट www.licinsure.in पर विजिट कर सकते हैं, वहां से भी आप LIC का प्रीमियम पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपकी कोई सवाल है तो आप मुझे L I C insure one at the rate Gmail dot com पर ईमेल भी कर सकते हैं और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन बटन के साथ में ऑल ऑप्शन पे क्लिक कर दे, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।